आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से आ रही है, जहां पर कांग्रेस पार्टी और समाजवादी पार्टी में सीटों के बंटवारे को लेकर बातचीत अब लगभग टूट चुकी है। ऐसा लग रहा है कि अब यह समझौता शायद ना ही हो पाए। आपको बता दें, कल akhilesh yadav ने 17 सीटों की एक पेशकश की थी, 17 सीटें ऑफर की थी समाज कांग्रेस पार्टी को, और सीधे मल्लिकार्जुन खड़गे को उन्होंने चिट्ठी लिखकर पेशकश की थी, लेकिन इस पर कोई जवाब कल तक नहीं आया था। अब इसमें अपडेट यह है कि कांग्रेस पार्टी ने यह साफ कर दिया है कि जो 17 सीटें ऑफर कर रही है समाजवादी पार्टी, वो कांग्रेस को स्वीकार नहीं है और इस लिस्ट में परिवर्तन करना पड़ेगा समाजवादी पार्टी को। और कल रात जो भी बातचीत चली है दोनों पार्टियों के बीच में, लेकिन उसके बाद से बिल्कुल सन्नाटा, खामोशी है, बातचीत बिल्कुल बंद है और अब इसकी गुंजाइश न के बराबर दिखती है कि akhilesh yadav रायबरेली में या आगे लखनऊ में rahul gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल होंगे। दरअसल कांग्रेस ये कह रही है कि आपने जो हमको लिस्ट दी है ये लेकर के हम rahul gandhi के पास नहीं जा सकते, क्योंकि हम तो तय कर चुके हैं, हमको ये ऊपर से निर्देश दिया जा चुका है कि कौन सी सीटों पर आपको आ, पीछे नहीं हटना है, तो इसलिए इस पर तो हम उनसे बात नहीं कर सकते हैं, तो आप हमको अपना फाइनल फैसला बता दीजिए। और इसको लेकर के बातचीत अब पूरी तरीके से लग रहा है कि अब टूट की कगार पर है। रुचि कुमार हमारी संवाददाता जुड़ रही है हमारे साथ लखनऊ से। तो रुचि, अब बिल्कुल ये तय ही है कि अब इससे आगे बढ़ने की गुंजाइश नहीं दोनों पार्टियों के बीच में, और वजह किन सीटों को लेकर है?
देखिए, जो रुख है दोनों पार्टी का, वो चाहे समाजवादी पार्टी हो चाहे कांग्रेस हो, दोनों का रुख जो अब साफ सामने आ रहा है उससे ऐसा नहीं लगता कि आने वाले दिनों में ये समझौता हो पाएगा। ये समझौता तभी होगा जब कांग्रेस और समाजवादी पार्टी एक दूसरे की जो मांगे हैं वो मानने को कुछ हद तक तैयार होंगी, लेकिन फिलहाल ऐसी स्थिति बिल्कुल नहीं दिखाई देती है। अब समाजवादी पार्टी ये कह रही है कि कांग्रेस जो है बार-बार अपनी लिस्ट बदल रही है, बार-बार नई सीट्स वो लेकर आ रही है और हमने उनको 17 सीट भेज दी जो उन्होंने मांगी थी, उसमें उनमें से वो भी लिस्ट में कुछ शामिल थी, कुछ नहीं शामिल थी। लेकिन कांग्रेस कह रही है कि नहीं, ये 17 जो आपने सीट दी है इस पे तो कुछ हो ही नहीं सकता, क्योंकि हमको जो आपकी लिस्ट है ये लेकर आला कमान के पास जाना होगा और हम आला कमान से इस लिस्ट को लेकर बातचीत नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आला कमान ने हमें साफ कर दिया है कि कहाँ लड़ना है कहाँ नहीं लड़ना है। और तो जिस तरह से दोनों तरफ के लोग जो पार्टीज हैं वो कुछ भी झुकने को तैयार नहीं है, तो ऐसा लगता नहीं है कि ये समझौता उत्तर प्रदेश में कांग्रेस और समाजवादी पार्टी का हो पाएगा। समाजवादी पार्टी के नेताओं ने हमें बताया है कि देर रात तक बातचीत हुई है, उसके बाद से बिल्कुल बातचीत बंद हो गई है, क्योंकि बातचीत तभी होगी समाजवादी पार्टी की तरफ से जब कांग्रेस ये जो 17 नाम भेजे हैं उस पर अपनी सहमति जारी करेगी। जी सौरभ।
जी रुचि, बहुत शुक्रिया आपका। तो रुचि ने आपको जैसे बताया कल देर रात तक बातचीत हो रही थी, उसके बाद फिलहाल कोई बातचीत आगे नहीं है। और akhilesh yadav बिल्कुल साफ कल इस बात को पहले ही कर चुके हैं कि हम जाएंगे इस यात्रा में rahul gandhi की तभी जब हमारी सीटें फाइनल हो जाएंगी दोनों पार्टियों की, और वो फाइनल होती दिखाई दे नहीं रही है, मतलब akhilesh yadav यात्रा में जाएंगे नहीं। अभी की परिस्थिति ये है, जो सीटें हैं खास तौर पर जो जानकारी रुचि ने हमको भेजी है वो मैं आपको बता रहा हूं। मुरादाबाद, सहारनपुर, बिजनौर, मेरठ, अमरोहा, लखनऊ। कांग्रेस चाहती है कि इनसे तो हम पीछे नहीं हटेंगे, ये सीटें तो हमको चाहिए ही चाहिए, और इस पर akhilesh yadav को जो है कुछ ना कुछ हमको अकोमोडेट करना पड़ेगा। ये भी इंफॉर्मेशन है, कांग्रेस ये कह रही है कि समाजवादी पार्टी ने हमको ये भी कहा है, जो akhilesh yadav नहीं बता रहे हैं, कि ये जो सत्रह सीटें हमको दे रहे हैं उसमें से भी पांच छह वो अपने उम्मीदवार लड़ाना चाहते हैं कांग्रेस पार्टी के सिंबल पर, तो ये भी हमको स्वीकार नहीं है। तो ये जो मैंने आपको पांच सीटें बताई हैं, छह सीटें, इसको लेकर के पेच ज्यादा फंसा हुआ। इसमें खास तौर पर मुरादाबाद, मुरादाबाद क्यों? मुरादाबाद शहर है रॉबर्ट वाड्रा का, प्रियंका गांधी के, प्रियंका गांधी वाड्रा के जो हस्बैंड हैं उनका। अब इसमें आगे परिवार की कोई योजना वहां से किसी को लड़ाने की हो तो ये हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन मुरादाबाद को लेकर के बहुत ज्यादा दोनों पार्टियों के बीच खींचतान है। ये सीट फिलहाल समाजवादी पार्टी के पास है। हर्षवर्धन जी, क्या लग रहा है, नहीं बात नहीं बनने वाली?
देखिए, बात तो बननी थी नहीं, और उसके पीछे वजह यह है कि दोनों को यह पता है कि ये भीतरघात हो रही है, यानी दोनों एक दूसरे के वोट बैंक में घुसने की कोशिश कर रहे हैं, उसका वाला हिस्सा काटने की कोशिश कर रहे हैं। ये लड़ाई ये कतई नहीं है, सबको पता है कि 15, 17, 21, 20 या 10 सीटें, इससे कोई मतलब नहीं है। असली चीज है कि क्या 2024 के चुनाव में, जिसको बार-बार कहा जा रहा है कि कर्नाटक और तेलंगाना के बाद क्या उत्तर प्रदेश का मुस्लिम मतदाता भी कांग्रेस की तरफ देखेगा, <clears throat> क्या दो दशक पहले की राजनीति की तरफ थोड़ा सा उत्तर प्रदेश जाना शुरू होगा क्या, यह बड़ा सवाल है। और आप देखिए, जिन सीटों पर एक तरह से कहें कि बिल्कुल वो करें हम पीछे नहीं हटेंगे, वो पीछे वो सीटें वो हैं जहां पर मुस्लिम मतदाता बहुत ज्यादा है। मुरादाबाद की जहां तक बात है, रॉबर्ट वाड्रा लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि उनको लोकसभा चुनाव लड़ाया जाए। मुरादाबाद से वो दो दो बार प्रयास कर चुके हैं, उनको टिकट नहीं मिला। बार बार ये कहा गया कि नहीं ये ठीक नहीं होगा, संदेश ठीक नहीं जाएगा। यहां तक कि उनके एक अंदर खाने ये भी कहा जाता है कि रॉबर्ट को तो टिकट नहीं दिया जाता है, प्रियंका गांधी को भी चुनाव लड़ाने से जो एक वर्ग है वो बचता है। अब ये कौन सा वर्ग है जिसको लेकर अब तो खैर आचार्य प्रमोद कृष्णम एक तरह से भारतीय जनता पार्टी की ही तरफ खड़े हो गए, लेकिन ये एक बड़ा वर्ग है जो ये कहता रहा।
जी
लेकिन इस सबसे इतर akhilesh yadav और rahul gandhi दोनों अपनी अपनी रणनीति पर शातिर तरीके से काम कर रहे हैं, उसमें कोई सहमति का बिंदु होगा ये लगभग मुश्किल है।
जी नहीं, लेकिन अब अगर कांग्रेस पार्टी मुरादाबाद मांग रही है और इस हद तक मांग रही है कि इस पर समझौता टूट जाए तो टूट जाए, तो क्या रॉबर्ट वाड्रा को लड़ाने की तैयारी कांग्रेस पार्टी ने भी कर ली है? भाई रायबरेली को तो हम पहले ही कह रहे थे कि रायबरेली में शायद प्रियंका आ जाए, अब मुरादाबाद से रॉबर्ट भी आएंगे क्या?
देखिए, मुझे जो जानकारी है उसके हिसाब से बलिया बिजनौर और मुरादाबाद, ये तीन सीटें हैं जिसको कांग्रेस लेके अड़ी हुई है और akhilesh yadav इसको नहीं देना चाहते हैं।
हम्म।
ख़ास तौर से देखिए, अगर हम बलिया की बात करें तो ब्राह्मण बहुल्य सीट है, वहाँ पे बहुत बड़ा तबका ब्राह्मणों का है। और अगर हम बिजनौर की बात करें और मुरादाबाद की बात करें, मुस्लिम है, और मुरादाबाद की तो बात करेंगे तो पैंतालीस फीसदी मुस्लिम है, और वहाँ पर आ, समाजवादी पार्टी को लगता है ख़ास तौर से मुरादाबाद में कि वो वो सीट आराम से निकाल सकते हैं, वो इसीलिए सांसद है और निकाल सकते हैं।
तो मुस्लिम नहीं, पहला क्लेम उनका है, उनका सांसद है वहां से।
देखिए, अगर हम बिजनौर की बात करेंगे तो बीएसपी वहाँ पे काफ़ी स्ट्रांग जो है रही है, और अलग अलग इन तीनों सीटों की भी बात करेंगे तो अलग अलग समय में अलग अलग पार्टियों ने इनको जीता है। तो ऐसे में ये कहना कि कांग्रेस वहाँ पे जीत जाएगी इन सारी जो ये सीटें हैं, बड़ा मुश्किल है। और यही कारण है कि क्योंकि akhilesh yadav धरातल पे ये सब सर्वे वर्वे करवाते हैं, उनको जानकारी रहती है, तो वो कभी इस हालत में इन तीनों सीटों को नहीं देखते।
देखिए ये बात
देखिए मुझे इसमें लगता है सरोज,
देखिए, इसमें इसमें एक, एक चीज, चूंकि राहुल जी ने सीट के हिसाब से बात की, अच्छा ये सच है कि जो बलिया का भी नया परिसीमन हुआ है वो चंद्रशेखर जी वाली पुरानी बलिया वाली सीट नहीं है।
आ रहा हूं समीर जी, मैं
जैसे गाजीपुर को लेकर लोग समझते हैं कि ये भूमिहार बहुल सीट है, ऐसा नहीं है।
हाँ, उसमें मेरठ के आ गया इलाके उसमें।
वहां ऐसे ही बलिया को लेकर जो समझा जाता है कि राजपूत बहुल, वो राजपूत बहुल नहीं रही, वहां से भूमिहार और ब्राह्मण प्रत्याशी का दावा ज्यादा बनता है। अभी जो नया समीकरण होगा उसमें मऊ, सलेमपुर, बलिया, गाजीपुर, इन सीटों का इक्वेशन भी बदलेगा, जातीय समीकरण।
ठीक है, ठीक है।
उसमें कांग्रेस पार्टी तो कहीं फिट होती ही नहीं है, वो भारतीय जनता पार्टी की मजबूत सीटें हैं और ओम प्रकाश राजभर के आने के बाद वो उसमें जोड़ देते हैं, तो कांग्रेस की तो दावेदारी लगभग शून्य बनती है।
देखिए समीर, समीर जी, मैं तो मैं तो एक बड़ी बात, मोटी बात कह रहा हूं। ये इंडिया गठबंधन जो बिखरा है, अब आप देखिए, आप पश्चिम बंगाल से शुरू कीजिए, जो पहली पार्टी थी जो इंडिया गठबंधन से बाहर हुई थी, ममता बनर्जी ने कहा कांग्रेस, हमने कांग्रेस को सीट ऑफर कर दी, कांग्रेस तैयार नहीं है उस उन सीटों पर आने के लिए। नीतीश कुमार ने यह कहा कि वो कुछ आगे बढ़ ही नहीं रहे थे, हम तो सबको एक करना चाहते थे, कांग्रेस पार्टी कर नहीं रही थी। इसके बाद akhilesh yadav के साथ बातचीत हुई तो कांग्रेस पार्टी अड़ी है सीटों को लेकर के, akhilesh yadav ने तो अपनी तरफ से जो ऑफर करना था वो कर दिया। तो मैंने पहले भी एक बार ये बात कही थी, आप लोग सहमत हो, तो कांग्रेस क्या नहीं चाह रही शुरुआत से कि ऐसा कोई टेंट बने जिसमें सब लोग खड़े हुए नजर आए?
देखिए दो स्थिति है इसके अंदर, या तो कांग्रेस चाहती नहीं है कि इनके साथ गठबंधन हो, या कांग्रेस अपनी जमीनी वास्तविक से बिल्कुल अनजान है। कांग्रेस को आज भी ये लगता है कि जमीनी स्तर पर उसकी बहुत मजबूत है और वह चुनाव जीतने की स्थिति में, इसलिए वो अपनी क्षमताओं से ज़्यादा सीटें मांग रही है। अब मुरादा मुरादाबाद की सीट की बात चल रही है कि कांग्रेस अड़ी हुई है, मुझे लग रहा है मुरादाबाद को लेकर akhilesh yadav भी बहुत ज़्यादा जिद पर नहीं अड़े थे। कारण क्या है कि उन्होंने अपने तीन सांसद में से दो सांसदों का डिक्लेयर डिक्लेयर कर दिया, मुरादाबाद का उन्होंने डिक्लेयर नहीं किया था एस टी एस एन का, वो भी होल्ड पर रखा था। तो इस बात की संभावना लग रही थी कि शायद अगर कांग्रेस का कोई समझौता होता है उनका तो मुरादाबाद सीट भी कांग्रेस को दे सकते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि बाकी जो मांगे होंगी कांग्रेस की वो इतनी अव्यवहारिक होंगी akhilesh yadav के हिसाब से कि akhilesh yadav उनको सीट देने के लिए तैयार नहीं है। अब कांग्रेस जो सीटें मांग रही है वो सब बसपा की जीती हुई है। दो हज़ार उन्नीस का अगर आप चुनाव देखेंगे, अमरोहा की मांग कर रही है, बिजनौर की मांग कर रही है, शाहजहांपुर की मांग कर रही है, तो ये सब बसपा ने दो हज़ार
भाई भाई कांग्रेस के बारे में ये
नहीं, मैं ये देखिए
उन्नीस में जीती थी।
मैं ये भी देखा, कांग्रेस कह रही है कि हमने जो 2009 में जीती थी
मुरादाबाद की
नौ में
21 सीटें वो सब हम को चाहिए।
देखिए मुरादाबाद,
2009 में और आज 2024 के चुनाव में कितना फर्क आ चुका है। 2009 में कांग्रेस की सरकार थी केंद्र के अंदर, केंद्र में सरकार बनाई थी। 2014 में कांग्रेस की स्थिति क्या रही है, 2019 में कांग्रेस की स्थिति क्या है।
हम्म
आज आपके पास सिर्फ एक सीट है रायबरेली की, वहां भी सोनिया गांधी चुनाव लड़ने के लिए जा रही है और अमेठी आप हार चुके हो और ये 2024 में रायबरेली भी बच्चे की नहीं बच्चे, इसकी संभावना नहीं है। तो आप अपना जमीनी स्तर पर संगठन देखिए, आपका वोट प्रतिशत देखिए, आप 2009 की थोड़ी बात कर सकते हो। कल आप कहते हो कि
ठीक है,
देखिए
नहीं लेकिन
1984 में हमने
एक सेकंड,
मैं एक चीज़ मैं एक
चौदह सीटें जीती थी।
राहुल जी कुछ कह रहे थे।
ऐड करूंगा। देखिए बिल्कुल मैं नहीं मान सकता। मुरादाबाद में छः विधानसभा सीट हैं, पांच विधानसभा सपा के पास है, कैसे दे देंगे मुरादाबाद? हो ही नहीं सकता। जो सीटें सपा की मजबूत सीटें हैं वो कैसे कांग्रेस की झोली में डाल दें?
कांग्रेस मांग क्यों रही है?
वो अजीब बात है कि मांग रहे हैं।
अगर विधानसभा की बात करेंगे, अगर आप विधानसभा की बात करेंगे तो एक भी सीट नहीं मिल सकती समाजवादी कांग्रेस को, सारी सीटें सपा को मिली हुई है,
नहीं, बस यही जो जो समीर जी ने कहा, अगर उस लिहाज से देखेंगे तब तो इनके पास दो हैं, एक रामपुर खास, एक फरेंदा महाराजगंज की, तो फिर तो इनको सीटें ही नहीं मिलनी चाहिए।
एक भी सीट नहीं बनती, मिलना चाहिए।
लेकिन अगर आप दूसरे लिहाज से देखें तो क्या akhilesh yadav अकेले भारतीय जनता पार्टी से पांच सीट भी जीतने की स्थिति में हैं?
देखिए
तो मुझे लगता है कोई तो कॉमन ग्राउंड आना चाहिए।
ठीक है,
और मैं ये मानता हूं दोनों ही पार्टियां लड़ने के मूड में नहीं, वो बस संदेश देना चाहती हैं।
मैं कह रहा हूं हम कहीं हम कहीं बहुत डिटेल में जाने में एक बड़ी जो बड़ी ऑब्वियस सी चीजें उसको मिस तो नहीं कर रहे। दोनों ही पार्टियां वो सीटें चाह रही हैं जहां पर जीत की गुंजाइश है और जहां पर मुसलमान ज्यादा है,
जहां जा, बिल्कुल, जहां मुस्लिम मतदाता ज्यादा है,
और बिल्कुल सही बात है।
दोनों की नजर उसी पर है।
और और देखिए, अगर कांग्रेस पार्टी का मन शुरू से ही इस गठबंधन को बनाने का होता तो एक पैरेलल यात्रा शुरू करने की क्या ज़रूरत थी?
असली लड़ाई उसी की है।
आप बी प्लान तो तभी बनाते हैं ना, प्लान बी जब आपको लगता है कि अच्छा प्लान बी जो है वो, प्लान ए जो है वो विफल होने वाला है,
ठीक बात है।
हम्म
तो प्लान बी तो आप पहले ही बना के चल रहे थे कि अच्छा यात्रा rahul gandhi निकालेंगे, उसके जरिए हम कुछ कुछ करेंगे।
अच्छा देखिए, यूपी से आज एक और खबर है। अब इस खबर का कोई इंपैक्ट पड़ने वाला है चुनाव पर और कितना, तो इस पर हम लोग बा-, बा-, बात कर लेंगे। स्वामी प्रसाद मौर्य समाजवादी पार्टी से उन्होंने आखिर तंग आकर इस्तीफा दे ही दिया है और पार्टी के साथ साथ एमएलसी का पद भी छोड़ दिया है। अभी लगातार ये कहते रहे कि मेरे साथ akhilesh yadav ने बड़ा भेदभाव किया, मैं कुछ कहता हूं तो कहते हैं कि ये इनकी निजी राय है, मैं महासचिव हूं, दूसरे महासचिव कुछ कहते हैं तो वो पार्टी की राय हो जाती है, तो ऐसा हम दोयम दर्जे के साथ तो पार्टी के अंदर नहीं चल सकते हैं। अब इन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया। अब सवाल यह है कि अब ये पार्टी बना करके अपनी चुनाव लड़ेंगे, अब ये कहना कि अखिलेश का कुछ नुकसान करेंगे, ये तो तब बात हो सकती है जब इनके पास वोट काटने लायक कुछ हो। क्या है इनके पास कुछ ऐसा?
देखिए, मुझे नहीं लगता स्वामी प्रसाद मौर्य अगर अभी आज आप देख रहे हैं तो थोड़ा सा पीछे जाके पहले इन्हीं के साथ रहे, इनसे भी कद्दावर नेता रहे, मायावती के अत्यंत नजदीकी रहे, बाबू सिंह कुशवाहा को याद कीजिए।
कुशवाहा
उन्होंने भी ऐसी ही पार्टी बनाई थी, उनके पास भी पैसा बहुत था, कई जिलों में उन्होंने यूनिट बना ली, खूब गाड़ियों से लोग कार्यकर्ता निकले। बाद में क्या हुआ, सिफर हो गए, शून्य हो गए।
इसी तरह से स्वामी प्रसाद मौर्य को देखें तो इनका कोई आधार नहीं है, ये खुद ही सीट बदल बदल कर भागते रहे। इनके बेटे उत्कर्ष मौर्य रायबरेली से लड़के चुनाव हार गए। ये अपनी जहां की इनकी अपनी सीट है, रहने वाले मूलतः प्रतापगढ़ के हैं, अपने जिले से कोई राजनीति नहीं करते, देवरिया पडरौना चले जाते हैं। तो कुल मिलाकर इनकी जो पूरी राजनीति है वो या तो बहुजन समाज पार्टी के साथ थी या भारतीय जनता पार्टी के साथ आई, बीच में ये सपा के साथ आए गए, इनका उस तरह का आधार बचा नहीं। और जो विशेष करके मौर्य मतदाता है वो केशव प्रसाद मौर्य को देखेगा या फिर स्वामी प्रसाद मौर्य को देखेगा, नंबर एक।
हम्म।
दूसरा ये राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के बाद, राम मंदिर के बाद क्या स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे रामचरितमानस, भगवान राम पर लगातार प्रतिकूल टिप्पणी करने वालों के साथ कोई खड़ा होगा? मुझे लगता है नहीं खड़े होना। ये जिसको कहते हैं ना कि वोट कटवा हो जाएंगे, कुछ कुछ कहीं सीटों पर प्रत्याशी उतारकर थोड़ा अपना खजाना भर लेंगे, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं
दस, भाई मैं तो कह रहा हूं दस बीस हजार वाली भी है नौबत या नहीं
मुझे मुझे ऐसा लगता
नहीं। दस बीस हजार तो नहीं है, हो सकता है कि दो चार हजार किसी सीट पर, इससे ज्यादा किसी
वोट वाली? उतना ही है ना बस।
मुझे लगता है स्वामी मुझे लगता है स्वामी प्रसाद और भले ही पार्टी बना ले, उनके साथ उनकी बेटी भी नहीं आने वाली है जो बदायूं से भारतीय जनता पार्टी की सांसद है।
सीट पर, कुछ एक को छोड़ दे तो।
अगर स्वामी प्रसाद को लगता है कि वो बहुत बड़े नेता है और जनता उनके साथ है तो अपनी बेटी को बदायूं से चुनाव लड़वा दे, भारतीय जनता पार्टी छुड़वा के। उनकी बेटी ने स्पष्ट कर दिया, कल ही उसका बयान आया है कि मैं भारतीय जनता पार्टी में हूँ, भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ी रहूंगी। तो मुझे लग रहा है कि उनकी बेटी भी जानती है कि अगर उनको फिर से सांसद बनना है बदायूं से तो भारतीय जनता पार्टी उन्हें चुनाव जितवा सकती है, उनके पिता या उनके पिता की पार्टी नहीं जितवा सकती।
जी।
तो मुझे लग रहा है कि स्वामी प्रसाद मौर्य को राज्यसभा में नहीं भेजा, या उनकी एक नाराजगी रही है और इसके कारण उन्होंने अपनी पार्टी बनाई है। अब दो हज़ार चौबीस में उन्हें पता पड़ जाएगा उनकी हैसियत क्या है।
ठीक है।